जहिन दोस्तों स्वागत है आपका विज़पत डिपेंस एजुकेशन में आज हमारी नई सीरी स्टार्ट हो रही है HP पुलिस एक्जाम के लिए जिसमें आपको डेली के मिक्स जीके के टॉफ 15 कोशन करवाए जाएंगे आपके लिए रहेगा मिशन 2021 आपका एक्जाम क्रैक होगा ही होगा डेली आपके लिए हमारी तरफ से आपको वीडियो प्रोवाइड करवाए जाएगी यह हमारी क्लास बन है वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दू हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स स्टार्ट हो चुका है जिसमें आप 100% शूर सक्सेस प्राप्त कर सकते हैं यह हमारा कोर्स आपके लिए कवर करवाता है आपके जतने भी आने वाले अपकमिंग एक्जाम है चाहे वो स्टेट का हो या फिर सेंटर गवर्मेंट का हो इसमें आप अपनी तयारी बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट कर सकते हैं इसमें आपको मिलेंगी ओनलाइन टेस्स सीरिस, स्पैशल नोट्स और बोक्सों जल्दी से जल्दी 100% शूर सक्सेस के लिए आप हमारा शूर बैट स्टार्ट कर सकते हैं इसमें आप बीडियो का सिर्मोर राजे का संस्थापक कौन था तो सिर्मोर राजे का संस्थापक था उसका नाम था राजा रसालू आपके लिए बाइलेंग्वल कोईशन जो है वो मैं लेके आया हूँ बन लाइनर कोईशन है जो की एक्जाम पॉइंट अफ व्यू से मोस्ट इंपोर्टेंट है मिक्स जीके आपके लिए रहेगा इसमें आपको हपी जीके इंडिया जीके और जनल साइंस से रिलेटेड कुछ कोईशन करवाए जाएंगे सुकेती जीवाशन पार्क हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है हमारा सुकेती जीवाशन पार्क स्थित है next one है देश का सरबोच खेल पुरुषकार कौन सा है which is the country's highest sports award in India हमारे पूरे भारत का सबसे बड़ा जो खेल पुरुषकार है उसका नाम है राजीव गांधी खेल रतन पुरुषकार next one है बिश्व जल दिवस का मनाया जाता है when is the bird water day celebrated तो पूरे बिश्व का जो जल दिवस मनाया जाता है वो टर डे उसको celebrate किया जाता है 22 मार्च को सबसे सस्ती धातु कौन सी है which is the cheapest metal तो सस्ती धातु है वो है हमारी लोहा iron इसको बोला जाता है और इसके chemical symbol की बात करें तो वो होता है FE जनरल साइंस का question भी आपके लिए यहां से most important बनता है और हमारे शरीर में जो है वो हीमोगलोविन में भी iron पाया जाता है next one है पंच तंतर के लेखक कोन है who is the author of पंच तंतरा पंच तंतर के लेखक है विश्णू शर्मा next one है डॉक्टर सीवी रमन को भोतिक बिज्ञान में नोबल पुरुषकार कब मिला था when did डॉक्टर सीवी रमन केट दा नोबल प्राइज इन फिजेक्स तो उनको नोबल प्राइज दिया गया था 1930 में most important question है और उनको नोबल प्राइज दिया गया था scattering of light से related और इनी के नाम से जो है वो हम पूरे भारत में 28 फरबरी को science day के रूप में मनाते हैं next one है हिमाचल प्रदेस staff selection commission जो की HPSSE है वो कब बनाया गया था when did the हिमाचल प्रदेस staff selection commission HPSSE become कब वो बनाया गया था 1998 में जो है उसको बनाया गया था और mostly हिमाचल के जितने भी exam है ये HPSSE के द्वारा ही करवाए जाते हैं अगर इसके head office की बात करें तो ये हमारा स्थित है district हमिरपुर में next one है भारत के स्वास्थेवं परिवार कल्यान मंत्री कौन है तो बरतमान में जो भारत के स्वास्थेवं परिवार कल्यान मंत्री है मचल की minister of health and family welfare of India उनका नाम है Dr. Harshvardhan next question है बंदे मातरम को गाने में कुल कितना समय लगता है how long does बंदे मातरम take to sing उसको गाने में कुल जो समय लगता है वो है 65 seconds मैं इसको 1 minute 5 second के रूप में भी लिख सकता हूँ और अगर बात करूँ कि हमारा जो रास्टर गान है जनगन मन उसको गाने में कुल कितना समय लगता है तो उसमें लगते हैं 52 seconds 52 seconds उसको गाने में लगते हैं next question है हिमाचल परदेश का राज की खेल क्या है तो हिमाचल परदेश का जो राज की खेल है वो है बोलीवोल but it is the state game of हिमाचल परदेश तो वो है हमारा बोलीवोल next one है हिमाचल परदेश का सबसे बड़ा रास्टर उद्ध्यान Great Himalayan National Park किस जिले में स्थित है Great Himalayan National Park the largest National Park in Himalayan परदेश is located in Beach District तो आप सबके लिए यहाँ पर दो कोशिन बनते हैं कि हिमाचल परदेश का जो सबसे बड़ा रास्टर उद्ध्यान है National Park है उसका नाम है The Great Himalayan National Park और यह हमारा स्थित है District कुल्लू में next है हिमाचल परदेश का क्षेतरफल कितना है What is the area of हिमाचल परदेश तो जो टोटल एरिया है हिमाचल परदेश का वो है 55673 स्केर किलोमेटर Most important है exam point of view से next one है छोटी काशी के नाम से हिमाचल के किस जिले को जाना जाता है which district of हिमाचल is known as छोटी काशी तो छोटी काशी के नाम से हिमाचल के जाना जाता है next one है हिमाचल परदेश की सबसे छोटी नदी कौन सी है which is the smallest river of हिमाचल परदेश तो हिमाचल परदेश की जो सबसे छोटी नदी है वो है हमारी यमुना जो कि हमारी बहती है district सिर्मोर में I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी daily आपके लिए Mixed GK की वीडियो आएगी जिसमें हम more than 15 top questions discuss करेंगे आप हमें social media के उपर follow कर सकते हैं WhatsApp group के साथ आप ज़रूर जुड़ें जिसमें आपको day to day के current affair Mixed GK के questions साथ में study material और साथ में आपको job alert provide करवाया जाता है I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो को जादा से जादा like करें Share करें जै हिंद जै भारत